सभी साथियों के एक बार फिर से Kamal Kishor academy में जोरदार स्वागत और अभिनंदन है। साथियों, आशा करते हैं कि आप सभी पूर्ण रूप से स्वस्थ एवं कुशल होंगे। आज 25 NOVEMBER है और हम सभी चलते हैं इतिहास के पन्नों की ओर और देखते हैं आज ही की डेट में विश्व एवं भारत भूमि के इतिहास में कौन सी महत्वपूर्ण घटनाएं घटित हुई थीं। प्रथम घटना पर दृष्टि डालते हैं। अठारह में आज ही की डेट में प्रसिद्ध लेखक, शिक्षाविद, भारतीय संस्कृति के प्रचारक टी एल बासवानी का निधन हैदराबाद, पाकिस्तान में हुआ था। इन्होंने महात्मा गांधी के साथ मिलकर किसान आंदोलन में बढ़ चढ़कर अपनी भूमिका का निर्वहन किया और किसानों के उद्धारक बने। अगली घटना पर दृष्टि डालते हैं। 1890 में आज ही की डेट में पारसी रंगमंच शैली के नाटककारों में से प्रमुख राधेश्याम कथावाचक का जन्म हुआ था। इनकी रचनाओं में वीर अभिमन्यु, श्रवण कुमार, परिवर्तन, श्री कृष्ण अवतार, रुक्मणी मंगल, देवर्षि नारद तथा उद्धार और आज़ादी प्रमुख हैं। अगली घटना पर दृष्टि डालते हैं। 1890 में आज ही की डेट में प्रसिद्ध लेखक, शिक्षाविद, भाषाविद, साहित्यकार सुनीत कुमार चटर्जी का जन्म बंगाल ब्रिटिश भारत में हुआ था। इन्हें भारत सरकार द्वारा पद्मभूषण तथा पद्मविभूषण सम्मान से सम्मानित किया गया था। अगली घटना पर दृष्टि डालते हैं। 1941 में आज ही की डेट में मुस्लिम सूफी संत, लेखक व आध्यात्मिक नेता रियाद अहमद गौहर शाही का जन्म रावलपिंडी ब्रिटिश भारत में हुआ था। इनकी रचनाओं में रूहानी सफर, तोहफा ताल मजलिस तथा दीन इलाही प्रमुख हैं। अगली घटना पर दृष्टि डालते हैं। 2014 में आज ही की डेट में भारतवर्ष की प्रसिद्ध कथक नृत्यांगना सितारा देवी का निधन मुंबई में हुआ था। इन्होंने कथक नृत्य की शिक्षा शंभू महाराज और अक्षन महाराज से ली थी। इन्हें संगीत नाटक अकादमी और कालिदास सम्मान से सम्मानित किया गया था। विश्व की प्रमुख घटनाओं पर दृष्टि डालते हैं। प्रथम घटना के अंतर्गत अठारह सौ सड़सठ में आज ही की डेट में प्रसिद्ध रसायनज्ञ अल्फ्रेड नोबेल द्वारा डायनामाइट का पेटेंट कराया गया था। अगली घटना पर दृष्टि डालते हैं। 1880 में आज ही की डेट में फ्रांसीसी चिकित्सक लेवरेन ने मलेरिया बुखार के कारण का पता लगाया था। अगली घटना पर दृष्टि डालते हैं। 1937 में आज ही की डेट में फ्रांस की राजधानी पेरिस में विश्व मेले का समापन घोषित हुआ था। अगली घटना पर दृष्टि डालते हैं। 1974 में आज ही की डेट में बर्मा के प्रसिद्ध राजनीतिज्ञ यू थांट का निधन न्यूयॉर्क यूनाइटेड स्टेट में हुआ था। ये संयुक्त राष्ट्र संघ के तीसरे महासचिव रहे। इनका कार्यकाल 1961 से 1971 के बीच में था। अगली घटना पर दृष्टि डालते हैं। 1975 में आज ही की डेट में सूरीनाम नामक राष्ट्र नीदरलैंड से स्वतंत्र हुआ था और आज ही की डेट में वह अपना स्वतंत्रता दिवस मनाता है। इसी के साथ घटनाक्रम समाप्त हुआ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।